पर्दे में रहने दो, पर्दा ना उठाओ। ये है कौन? Shehryar Chaudhry. कोई तस्वीर नहीं है इनकी अपने इंस्टाग्राम पे। आप देखते हैं ना कि अब ये जो veena malik जी हैं, ये जो उनकी मोहब्बत है, ये इस मोहब्बत से पर्दा उठाती हैं, दिखाती हैं कि कौन है Shehryar Chaudhry. ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा नाजरीन। मगर मेरी बहुत ज़्यादा बहुत प्यारी विशेज़ हैं वीना जी के साथ। बहुत अच्छी इंसान है और एक अच्छी औरत जो है एक अच्छा साथी डिज़र्व करती है, एक अच्छा लाइफ पार्टनर डिज़र्व करती है। I hope कि Shehryar Chaudhry जो भी है इनकी ज़िंदगी में आए, इनकी ज़िंदगी को चार चांद लगा दें। एक औरत के पीछे जो एक सपोर्ट है वो उनको मिलनी चाहिए और उनको घूमने फिरने, खाने पीने, एक हर इंजॉयमेंट के लिए एक लाइफ पार्टनर जो है वो चाहिए। और मुझे लगता है अगर उनको कोई राइट पर्सन मिल गया है तो उनके लिए बहुत बेहतर हो, क्योंकि हम चौधरी जी को तो नहीं जानते कि कौन है, कहाँ से है। बहुत इंटरेस्टिंग सी न्यूज़ है वो I would like to share with you. वैसे तो हर जगह हो रही है, मगर मुझे लगा कि मेरी एक बहुत अच्छी हमारी showbiz personality, very talented, very charming और बहुत ज़्यादा स्मार्ट, होशियार, और मुझे तो बहुत पसंद है उनका हर किस्म का काम। उनकी मिमिक्री के हिसाब से तो पूरी दुनिया में जानी पहचानी जाती हैं veena malik जी। आ, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। She is a fine actress, super lady, very classy. And nowadays मैं आपको बताऊं या इससे पहले की भी बात बताऊं, सोशल मीडिया पे हमेशा से ख़बरों की नज़र बनने की इनकी जो है ना सलाहियत है वो बेस्ट है और रही भी है, और हमेशा से ख़बर इनकी जो है वो बहुत ज़्यादा वायरल होती है किसी भी किस्म की कोई बात हो, क्योंकि सोशल मीडिया की क्वीन है। एक चल रहा है कि veena malik जी और शहरियार शहरियार चौधरी जो हैं इनके आपस में एक दूसरे को ये पब्लिकली पब्लिकली कमेंट्स कर रहे हैं एक दूसरे को, और कमेंट के जवाब भी हो रहे, दिल बना रहे हैं, मोहब्बत भरी चीज़ें हो रही हैं, और वीना जी भी उसका रिप्लाई करती हैं, एंड then फिर शहरियार जी जो है वो रिप्लाई करते हैं। तो ये ऑन स्क्रीन मीडिया में, सोशल मीडिया में जवाब, प्यार, मोहब्बत, कुछ ऐसे गाने, कुछ ऐसे खूबसूरत रोमांटिक सॉन्ग्स जो हैं वो एक दूसरे को शेयर किए जा रहे हैं, एक दूसरे को टैग किए जा रहे हैं, ख़बरें भी इनकी चलना शुरू हो गई हैं। मगर ये जो आप सुन रहे हैं, पर्दे में रहने दो, पर्दा ना उठाओ, ये है कौन? Shehryar Chaudhry. कोई तस्वीर नहीं है इनकी अपने इंस्टाग्राम पे। आप देखते हैं ना कि अब ये जो veena malik जी हैं, ये जो उनकी मोहब्बत है, ये इस मोहब्बत से पर्दा उठाती हैं, दिखाती हैं कि कौन है Shehryar Chaudhry. ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा नाजरीन।
मगर मेरी बहुत ज़्यादा बहुत प्यारी विशेज़ हैं वीना जी के साथ। बहुत अच्छी इंसान है और एक अच्छी औरत जो है एक अच्छा साथी डिज़र्व करती है, एक अच्छा लाइफ पार्टनर डिज़र्व करती है। I hope कि Shehryar Chaudhry जो भी है इनकी ज़िंदगी में आए, इनकी ज़िंदगी को चार चांद लगा दें। एक औरत के पीछे जो एक सपोर्ट है वो उनको मिलनी चाहिए और उनको घूमने फिरने खाने पीने एक हर इंजॉयमेंट के लिए एक लाइफ पार्टनर जो है वो चाहिए। और मुझे लगता है अगर उनको कोई राइट पर्सन मिल गया है तो उनके लिए बहुत बेहतर हो, क्योंकि हम चौधरी जी को तो नहीं जानते कि कौन है कहाँ से हैं, मगर मैं आपको Shehryar Chaudhry जी अगर आप मेरी बात सुन रहे हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी पर्सनली, हमारी इंडस्ट्री का बहुत अच्छा सरमाया है और औरत, ये मैं आपको बता दूं कि इनका पिछला जो भी कोई अगर इनका डिज़ास्टर या कोई इनकी तकलीफ़ या इनकी ज़िंदगी से कोई पेन या दर्द गुजरा है तो आप इनके लिए जो है एक अच्छा कदम उठाइएगा ताकि वो अपने जितने गम है, तकलीफ़ है, दूर दूर हो जाए इनके और उन सब चीज़ों को वो भूल जाएं और भूल के आपके साथ एक खूबसूरत नई ज़िंदगी का जो सफ़र है वो शुरू करें। और उसमें एक अच्छे शौहर और अच्छे पार्टनर का साथ वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और याद रखिएगा, कभी भी जो सोशल मीडिया वाले हैं, जो ब्लॉगर्स हैं, जो कमेंट सेक्शन वाले लोग हैं, जो सस्ती शोहरत के लिए किसी भी बड़ी पर्सनैलिटी का नाम या सहारा यूज़ करके तो अपने अकाउंटों को चमकाते हैं, अपने यूट्यूब के गंदे थंब प्रिंट बना के और थंबनेल बना के लोगों को जो है ना उखाड़ रहे होते हैं, उनकी ज़िंदगियों को पाश पाश कर रहे होते हैं। आपने अपनी इन हरकत से दूर रहना है, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, क्योंकि ये जो मेरा प्लेटफॉर्म है ना, ये मेरा है, यहाँ पे मेरा मुंह कोई नहीं बंद कर सकेगा अगर किसी ने किसी के साथ ख़राबी की। तरीके से पेश आना है, दुआओं में पेश आना है, गंदी खबरें नहीं और पिछली कोई बात नहीं और अगली भी कोई फजूल की बात नहीं करनी है। तो दुआओं में लोगों को याद करें, लोगों की खुशी में शरीक होना है तो इस तरीके से शरीक होना, सेलिब्रेट करें। अगर नहीं किया जाता ना तो फजूल का ढोल बजाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर फजूल का ढोल बजाएंगे तो नाचने वाले आप ही घुंघरू पहन के नाचने भी आपको पड़ेगा। तो बेहतर है ज़रा सेफ हैंड रहिए। और वीना जी बस आगे चलते हैं। चले जी, मुझे लगा ये बात करनी चाहिए थी। अच्छा, मैंने अब आपको अपने प्रोग्राम के जो डर्मेटोलॉजिस्ट हमारी बैठी हुई थी कंजा आफ्ताब, उनके सामने आपको बता दिया कि मेरे से गलती हुई पाँच दिन पहले मैंने लगा ली नकली लैशेज़ और इतना बुरा उसका रिएक्शन, मेरी एक एक पलक जो है वो गिर चुकी है। मैं भी बिना पलकों के आपके सामने बैठ के ये पूरा शो करा रही हूँ और अगर मैं ये आपको बात बता रही हूँ तो ये बिल्कुल फैक्ट बात है। इतने गंदे किस्म के ग्लूज़ होते हैं, चीज़ें होती हैं, आपको सैलून वाले ये कहते हैं कि कुछ भी नहीं होता, आप लगवाएँ लैशेज़ लगवा के चले जाएँ, ये सब कुछ हो जाएगा। नहीं भाई, कुछ भी नहीं होता। एक तो ककड़ी सी आंखें हो जाती हैं और उसके बाद जो तकलीफ़ है जिस तरह से उखड़ती है, बहुत से ऐसे सैलून हैं जिनके पास केमिकल ही नहीं इसको निकालने के लिए, वो भी एक हैवी केमिकल रिमूवर से निकाली जाती है जो कि बड़ा पेनफुल, फिर बाद में बड़ी जलन। मेरी तो आंखें सुबह खुल नहीं रही थी, ये तो बंटे बने हुए थे। अल्लाह ताला ने थोड़ी सी बेहतर की, मैंने आइसिंग की, ये सब कुछ सारे अपने टोटके किए। अच्छा, और एक मज़े की बात मैं आपको बता रही हूँ, मैं पिछले महीने भी एक महीने के लिए गई हुई थी अमेरिका, और मैं बार बार आपने देखा भी होगा कि लंदन के बड़े चक्कर लगा रही होती हूँ। लोगों को लगता है मैं अब क्योंकि सिंगिंग शुरू कर दी तो कॉन्सर्ट्स वगैरह के लिए, तो बीच में एक आध ही होते हैं, दो ही कोई होते हैं, मगर मैं अपना स्किन केयर का ब्रांड जो है वो लॉन्च कर रही हूँ, which is very very good, जिसमें देखें मैंने कभी आज तक ज़िंदगी में मरकरी वाली क्रीमों को सपोर्ट नहीं किया, ना मैं लगाती हूँ ना मैं बोलती हूँ। मेरे घर के जितने स्टाफ हैं उनमें से भी कोई भी मरकरी क्रीम नहीं लगाता, हम सारे के सारे हर्बल नुस्खों पे, टोटकों पे। मगर मैं आपको बताऊँ ये फार्मूले कोई इतने वो नहीं होते हैं कि जिसको हम कहें कि भाई ये कहानियाँ यूँ, ये ये चीज़ें हम भी बना सकते हैं। ये मुझे पता इस तरह से चला कि जब मैंने रिसर्च की, मैं गई वहाँ के डर्माटोलॉजिस्ट, वहाँ के स्किन डॉक्टर्स से मेरी मुलाकात हुई, सर्जन्स वगैरह से मुलाकात हुई, तो उन लोगों ने मुझे वहाँ के जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज़ वगैरह है, उनकी मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज़ वालों से मेरी कुछ छः छः आठ आठ कंपनीज से मेरी मुलाकात हुई। उन्होंने मुझे अपने जो फार्मूलाज शेयर किए, चीज़ें बताई, जो वाइटनिंग प्रोडक्ट्स होते हैं, इट्स रियली वर्क। आपको पता है ज़रूरी नहीं है कि हम ये मरकरी वाले और ये सारे प्रोडक्ट्स जो है हम लॉन्च करके अपने आ, आ, सिर्फ सस्ती सी ढाई सौ तीन सौ चार सौ रुपये की क्रीम बनाने के लिए, ये जो हम, मैं नाम नहीं लेना चाह रही मगर आपको प्राइस बता रही हूँ, आपको समझ तो आ गई होगी, इन चीज़ों को लगा के हम अपनी स्किन को मार दें, वार दें, ज़िंदगी ख़राब कर दें, इट्स नॉट दैट. हाँ, मुंह का स्किन का ख्याल इसलिए करना पड़ता है और किस तरीके से करना पड़ता है, देखें आप तीन दिन दांत नहीं मांजेंगे, चार दिन दांत नहीं मांजेंगे, क्या होगा? दांत नहीं मांजोगे क्या होगा? ऊंची आवाज़ में बोलो, पीले हो जाएंगे ना, तो फिर बदबू भी आएगी। उसी तरह जब अगर अपने मुंह की स्किन की भी ऊपर से सफाई नहीं करेंगे तो स्किन डल हो जाएगी, ख़राब हो जाएगी, डैमेज हो जाएगी, ड्राई हो जाएगी, रफ हो जाएगी, एक्ने आ जाएगी, पॉन्ड स्किन हो जाएगी, शेडेड स्किन हो जाएगी, रफ हो जाएगी। तो ये सब कुछ होती है। तो हमने अपनी स्किन को भी मॉइस्चर, ख्याल सब कुछ करना है अच्छे प्रोडक्ट्स लगा के। तो मैं Pakistan के लिए बहुत अच्छा तोहफ़ा लाने लगी हूँ और मैं आपको अभी बता रही हूँ, बहुत जल्दी लॉन्च करूँगी। मैं अपने कॉलर्स को फ्री में यहाँ पर गिफ्ट करूँगी वो क्रीम्स, वो फेस वॉश, वो सन ब्लॉक्स, वो सारी चीज़ें जो मेरी स्किन केयर की आ रही हैं, ताकि आप यूज़ करें कि भाई ये जो इतने महंगे फार्मूलाज हैं वो मैं कितने सस्ती क्वालिटी में अच्छी तरीके से आपको बना के दूंगी, जो आप लगाएंगे और आपकी स्किन बड़ी सॉफ्ट और अच्छी रहेगी और उसमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होंगे। तो दुआ कीजिएगा, आप सबके लिए ये काम किया है। आपसे मुलाकात करती हूँ कल, देखते रहिएगा Morning With Fiza.